सेलाम और इत्म बैफी नदर विलोग जैसे कि आप जानते हैं मैं अब्दुल्ला हूँ मेरा कल्स फर्स्ट विलोग था अज मेरा सेकंड विलोग है और आज हम अपने मुर्गियों को दाना पाने डालने जा रहे हैं कि मुर्ण को अब्दूद कर आद से दूओगा है कि रहने आज हैं जालन विलोग है और अ़ना पने चाहरू अब देखते हैं मैंने सारे बरतनों में पानी डाल लिया है अब हम इनके खुड़े में रखते हैं इनके खुड़े में रखते हैं अब पानी के बाद समने सब मुर्गों को दाना डालना है जैसा कि आप देख सकते हैं हमने सारी मुर्गों को दाना डालते हैं जाना तो खतम हो चुका है थोड़े देर तक दाना लेने जाएंगे जब तक मुर्गों को हम बंद गए देते हैं यह तो अपने खुड़े में चली गई है कि की बारी है जैसे कि आप देख सकते हैं हमने मुर्गों को बंद कर दिया जैसे कि आप देख सकते हैं हम अपने चाचू की सेट अप पे जा रहा हूं कि आप देख सकते हैं हमारी एक देशी मुर्गी है उतने बच्चे निकाले थे अब अब काफी बड़े हैं और यह देशी है जाए सारी और इस साइट पे भी यह देशी हैं एक मुर्गी उपर है आपको अब आपको नीचे दाके मिलते हैं अब देशी कि अब ममा ने कहाँ नीचे रोटी आप दोई उनको पर मुर्गों को डाल कि आओ देख चलो हम चलते हैं दोटी में लेजिली हैं अब उपर जाके मिलते हैं अब बहुत आप दाल रहा हूं तो मैंने इन को डाल दी है अब बड़ी मुर्गों के बारी है अब बस जैसी रागी है अब इनको डाल लिया अब हम नीचे चलते हैं जैसे कि मैं नीचे आठीक हूँ आप देख सकते हैं यह मेरा तोता है यह बॉल तब यह मिठू मिठू और अभी अभी मैंने पोदो का पानी बे दे दिया सबको यह देखें यह चोटा सा मेरा प्लान्ट है इस अब आप सा ठीक है तो जाओ है जैसे को अब याज़े शाया जो तो आदे की अफियाओ है मैं मेरे चैनल को फोलो करें लाइक करें कमेंट करें वीडियाओ मिठ्स्क्राइओ अब आपको इस्वाद्सद्स दिखा दिन्सक्राइओ देखें अज़कर लिए अइस विल्मार वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट जादे से जादे कियागा अल्ला हाँ